हेलो फ्रेंड्स, आज है 16 जुलाई, हम पढ़ रहे हैं ल्यूसेंट ऑब्जेक्टिव जीके। ये है मिडिवल हिस्ट्री और आज का जो चैप्टर है ये है मुगल पीरियड। तो ध्यान रखिएगा, मुगल पीरियड जो था वो 1526 से 1857 के बीच में देखने को मिलता है। तो चलिए इसके MCQ डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे जो सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखा हुआ है who is believer, who is believed to have created the raag Miyan ki Malhar. तो बोला जा रहा है कि राग मियाँ की मल्हार ये किसने क्रिएट करा हुआ था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तानसेन, बैजू बावरा, अमीर खुसरो, स्वामी हरिदास। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन तानसेन है। सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखा है Mughal presence in the Red Fort ceased with the fall of. तो जो रेड फोर्ट था वहां पे मुगल की प्रेजेंस थी, लेकिन ये बंद हो जाती है मुगल की प्रेजेंस एक समय के बाद। तो ऐसा कौन सा जो रूलर था उसके बाद जो मुगल थे उनकी रेड फोर्ट में प्रेजेंस नहीं रहती है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बहादुर शाह जफर रहता है। क्वेश्चन थर्ड लिखा हुआ है the world famous Takht Taus the peacock throne was kept in which the following Mughal building. तो बोला जा रहा है कि जो तख्ते ताउस था जो कि एक पिकॉक थ्रोन था, तो बोला जा रहा है कि ये किस मुगल बिल्डिंग में इसको रखा गया था। तो जो दिल्ली में लाल किला है जहाँ पे दीवाने आम करके जो बिल्डिंग है, तो वहां पे ये तख्ते तौस एक थ्रोन था, पिकॉक थ्रोन, ठीक है, तो इसको रखा गया था। क्वेश्चन फोर्थ लिखा हुआ है the famous Kohinoor diamond was produced from one of the mines. तो बोला जा रहा है कि जो विश्व प्रसिद्ध जो कोहिनूर हीरा है तो ये किस माइंस से निकला था। तो यहाँ पे गोलकुंडा जो माइंस हैं तो यहाँ से ये कोहिनूर डायमंड प्रोड्यूस करा गया था, यहाँ से निकला, निकाला गया था। क्वेश्चन फिफ्थ लिखा हुआ है the renowned Jain scholar who was greatly honoured by Akbar was. तो बोला जा रहा है कि एक जाने पहचाने जैन स्कॉलर थे तो जिनको बहुत ज्यादा सम्मान दिया था अकबर ने, तो उनका नाम क्या था। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, हेमचंद्र, हरिविजय, वस्तुपाल एंड भद्रबाहु। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हरिविजय देखने को मिलेगा। क्वेश्चन लिखा हुआ है फिर six, which one is not situated in Fatehpur Sikri. तो यूपी में जो फतेहपुर सीकरी है तो बोला जा रहा है कि फतेहपुर सीकरी में इनमें से कौन सी बिल्डिंग देखने को नहीं मिलती है। Panchmahal, Moti Masjid, tomb of Salim Chishti, Mariam palace. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपको बी होने वाला है, मोती मस्जिद। क्वेश्चन सेवेंथ की बात करेंगे, लिखा हुआ है the original name of Tansen the most famous musician at the court of Akbar. तो बोला जा रहा है कि जो अकबर का दरबार था तो वहां पे एक बहुत ही ज्यादा फेमस म्यूजिशियन था जिसका नाम तानसेन था, तो उसका एक्चुअल या जो ओरिजिनल नेम था वो क्या था।
लाल कलावंत, बंदा बहादुर, रामतनु पांडे एंड मरकंडे पांडे। तो यहाँ पे रामतनु पांडे करेक्ट ऑप्शन है, ये तानसेन का ओरिजिनल नेम था। क्वेश्चन एट बोला जा रहा है, बाबर की डेथ कहाँ पे हुई थी? तो ये करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आगरा है। क्वेश्चन नाइन्थ की बात करेंगे, लिखा है which of the under mention fact about Taj Mahal is not correct. तो बोला जा रहा है नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से ताजमहल को लेकर जो बातें करी गई हैं तो कौन सी बात सही नहीं है। लिखा है it is a magnificent museum mausoleum, जो भी प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है। तो बोला जा रहा है ये बहुत ही ज्यादा फेमस मकबरा है, तो ये बात सही दी हुई है। लिखा है it was built by Shahjahan, तो ये बात भी सही है। लिखा है it is situated outside Agra fort, तो ये बात भी सही है। लिखा हुआ है the name of artisan who built it are engraved on it, तो बोला जा रहा है कि जिन कारीगरों ने इसको बनाया था तो उनके नाम इस पर इनग्रेव करे गए हैं, तो ये बात गलत दी हुई है यहाँ पे। क्वेश्चन टेंथ लिखा है कि between which two rulers was the battle first battle of Panipat fought. तो बोला जा रहा है कि जो पहला बैटल ऑफ पानीपत हुआ था तो ये किन दो रूलर्स के बीच में देखने को मिलता है। यहाँ पे correct option Babur and Ibrahim Lodi. तो ठीक है, 1526 के टाइम पे जो बाबर था वो इंडिया में इन्वेड करता है और वहां पे लोधी डायनेस्टी रूल कर रही होती है, तो बाबर इब्राहिम लोधी को हरा देता है और यहाँ से फिर मुगल डायनेस्टी की शुरुआत होती है। क्वेश्चन 11 लिखा हुआ है who is the author of Ain Akbari. तो बोला जा रहा है आईने अकबरी के ऑथर कौन थे, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन अबुल फजल है। अबुल फजल ने आईने अकबरी बुक लिखी थी। क्वेश्चन 12 की बात करूंगा, लिखा है Din Ilahi of Akbar was not a success. तो बोला जा रहा है कि अकबर ने दीन इलाही चलाया था तो ये बहुत ज्यादा सक्सेस नहीं हुआ था, सफल नहीं हुआ था, तो क्यों नहीं हुआ था। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। लिखा है after Akbar it was not patronised, ठीक है, तो अकबर के बाद जो रूलर्स थे उन्होंने इसको पैट्रोनाइज नहीं करा था, सही बात है। लिखा हुआ है the Muslim did not accept other religious practices, ठीक है, तो मुस्लिम जो लोग थे उन्होंने दूसरी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को फॉलो नहीं करा, ये बात भी सही है। It was not suitably projected to the masses, तो इसको सही तरीके से जो पब्लिक थी उसके सामने प्रोजेक्ट नहीं करा गया था, तो ये बात भी सही है। तो इस तरह से ये चारों तीनों ऑप्शन सही है, तो all the above is correct option. Question 13 की बात करेंगे, लिखा हुआ है बहादुर शाह वॉज, तो जो बहादुर शाह था ये कौन था, तो एक तो ये मुगल रूलर था, लेकिन ये लास्ट मुगल रूलर था और 1857 के टाइम पे इसको फाइनली हटा के रंगून भेज दिया जाता है ब्रिटिशर के द्वारा, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 14 की बात करेंगे, लिखा है who among the following was an illiterate. तो बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इन पे से इनमें से एक रूलर था जो कि इलिटरेट था, जहांगीर, शाहजहां, अकबर एंड औरंगजेब। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन सी देखने को मिलेगा, Akbar was an illiterate person. Question 15 लिखा है the first Indian Hindi scholar of a Mughal period was, ठीक है, तो पहला Indian Hindi scholar Mughal period में कौन देखने को मिलता है, मलिक मोहम्मद जायसी, अब्दुल रहीम, मुल्ला वजही एंड चंद बरदाई। तो यहाँ पे जो अब्दुल रहीम थे, ये फ़र्स्ट इंडियन हिंदी स्कॉलर थे। क्वेश्चन 16 लिखा हुआ है which one of the following terms is not associated with the Mughals तो बोला जा रहा है कि यहाँ से, यहाँ पे जो टर्म्स दिए गए हैं तो ऐसा कौन सा टर्म है जो कि मुगल टाइम पीरियड से बिलोंग नहीं करता है? लिखा है दाम, जागीर, जीतल, मनसब। तो ये जो जीतल टर्म है, ये मुगल टाइम पीरियड पे देखने को नहीं मिलता है। क्वेश्चन 17 लिखा हुआ है who among the following was defeated by Babur in the battle first battle of Panipat ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं कि बाबर ने फ़र्स्ट बैटल ऑफ़ पानीपत में किसको हराया था? तो मैं बता चुका हूँ कि इब्राहिम लोधी, जो कि लोधी डायनेस्टी का लास्ट रूलर था, बाबर इसको हरा देता है। क्वेश्चन 18 लिखा हुआ है which important event took place in the history of India in the year 1526 तो बोला जा रहा है 1526 के टाइम में इंडियन जो हिस्ट्री थी तो यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट इवेंट देखने को मिलता है। तो वो क्या था? तो मैं बता चुका हूँ फ़र्स्ट बैटल ऑफ़ पानीपत देखने को मिलता है। बाबर इंडिया में इन्वेट करता है, इब्राहिम लोदी को हरा देता है। क्वेश्चन 19 लिखा है, Mughal painting flourished during the reign of. बोला जा रहा है कि जो मुगल पेंटिंग थी, ये फ्लरिश करती हैं किसके टाइम पीरियड में? मतलब इनका अच्छा खासा डेवलपमेंट देखने को मिलता है पेंटिंग का मुगल टाइम पीरियड में। तो कौन सा ऐसा रूलर था जिसके टाइम पीरियड में जो पेंटिंग थी वो फ्लरिश करती हैं? अकबर, जहांगीर, शाहजहां एंड औरंगज़ेब। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जहांगीर देखने को मिलेगा। क्वेश्चन ट्वेंटी की बात करेंगे। लिखा हुआ है revenue system during Akbar reign was in the hands of. तो बोला जा रहा है अकबर के टाइम पीरियड पे जो रेवेन्यू सिस्टम था इसकी देखरेख कौन कर रहा था? ठीक है तो बैरम खां, मानसिंह, बीरबल, टोडरमल। तो जो टोडरमल था, ठीक है तो ये रेवेन्यू सिस्टम इंट्रोड्यूस करता है अकबर के टाइम पीरियड पे। इसके बाद क्वेश्चन ट्वेंटी वन, यहाँ पे मैचिंग करना है हमें। एक तरफ़ कुछ इवेंट दिए गए हैं और दूसरी तरफ़ किस ईयर में ये घटित होते हैं ये हमको बताना है। तो यहाँ पे पहला लिखा है कंक्वेस्ट ऑफ़ मालवा, ठीक है, अकबर के टाइम पीरियड में ये होता है। तो कंक्वेस्ट ऑफ़ मालवा 1561 में देखने को मिलता है, तो ये सही दिया हुआ है। क्लोजर ऑफ़ इबादत खाना, ठीक है, तो इबादत खाना बंद कर दिया जाता है 1582 के टाइम पे, ये बात भी सही है। इसके बाद लिखा है इंट्रोडक्शन ऑफ़ इलाही एरा 1584, ठीक है, तो इलाही एरा इंट्रोड्यूस करा जाता है 1584 में, और कंक्वेस्ट ऑफ़ उड़ीसा 1592। तो यहाँ पे ये चारों ऑप्शन सही दिए गए हैं, तो ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 22 लिखा हुआ है which of the following Mughal painter painters according to Abul Fazl was excellent in drawing of features, ठीक है, तो जब वो ड्राइंग करता था तो अच्छे फीचर्स को ड्रॉ करता था, उनमें एक्सीलेंट था। तो बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा पेंटर था? अब्दुल समद, बहजाद, मीर सैयद अली एंड बसावन। तो ये बसावन जो पेंटर थे ये काफी एक्सीलेंट थे पेंटिंग में। क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड लिखा हुआ है Dara Shikoh finally lost the war of succession to Aurangzeb in the battle of. तो बोला जा रहा है कि जो दारा शिकोह रहता है ये फाइनली जो ताज हासिल करने के लिए, पावर हासिल करने के लिए जो युद्ध लड़ा जा रहा था औरंगज़ेब के साथ में, तो ये औरंगज़ेब के साथ दारा शिकोह एक बैटल में हार जाता है। तो उस बैटल का नाम बताना है यहाँ पे। ऑप्शन दिए गए हैं धर्मत, सामूगढ़, देवराय एंड खानवा। तो यहाँ पे करेक्ट करेक्ट ऑप्शन सामूगढ़ है। सामूगढ़ के बैटल में औरंगज़ेब से दारा शिकोह फाइनली हार जाता है और औरंगज़ेब पावर में आता है। <clears throat> सॉरी, क्वेश्चन 24 लिखा है who among the following Indian rulers was a contemporary of Akbar. तो बोला जा रहा है अकबर के कंटेम्प्रेरी कौन सा इंडियन रूलर रहता है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, रानी दुर्गावती, अहिल्याबाई, मर्तंड वर्मा एंड सवाई जयसिंह। तो रानी जो दुर्गावती हैं ये अकबर के टाइम पीरियड में देखने को मिलती हैं। यहाँ पे फिर से हमको मैचिंग करना है, एक तरफ कुछ बुक्स के नेम दिए गए हैं और एक तरफ ऑथर्स के नेम दिए गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बात करी जा रही है अबुल फजल की। तो जो अबुल फजल थे इन्होंने जो बुक लिखी थी इसका नाम था आईने अकबरी। इसके बाद बदायूं, तो ये जो बदायूं थे इन्होंने जो बुक लिखी थी इसका नाम था मुंतखाब उत-तवारीख। इसके बाद जो निजामुद्दीन थे ये तबकात ए अकबरी लिखते हैं। और जो डी ऑप्शन है जहांगीर, तो इन्होंने लिखा था तुजुक ए जहांगीरी। तो इस तरह से मैचिंग जब हम करेंगे तो यहाँ पे सी ऑप्शन देखने को मिलता है। क्वेश्चन 26 की बात करेंगे, लिखा है during the reign of Akbar the role of an official called Amal Guzar. तो बोला जा रहा है अकबर के टाइम पीरियड पे ये जो ऑफिशियल होता था अमल गुजार, तो इसका काम क्या होता था। लिखा हुआ है to be in charge of law and order, तो गलत बात दी हुई है। सेकंड लिखा है to make an assessment and collection of land revenue, तो ये लैंड रेवेन्यू को असेस करता था और कलेक्शन भी करते थे अमल गुजार। तो यहाँ पे ये बी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। 27 क्वेश्चन दिया हुआ है the Moti Masjid and Agra was built during the reign of. तो बोला जा रहा है कि जो मोती मस्जिद आगरा में बनाई गई थी तो ये किसके टाइम पीरियड में इसको बिल्ट करा गया था। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो शाहजहां है। शाहजहां के टाइम पीरियड पे मोती मस्जिद आगरा में बिल्ट करी गई थी। क्वेश्चन 28 लिखा हुआ है which one of the following territories was outside the boundaries of Mughal empire during the reign of Akbar. तो बोला जा रहा है कि जो अकबर का टाइम पीरियड था तो यहाँ पे ऐसी कौन सी टेरिटरी थी जो अकबर के टाइम पीरियड पे मुगल एम्पायर में इंक्लूड नहीं रहती है। खानदेश, काबुल, बीजापुर एंड कश्मीर। तो ये बीजापुर जो था वो अकबर इसको नहीं जीत पाता है उस टाइम पीरियड पे, बाद में औरंगज़ेब इसको कंट्रोल करता है। क्वेश्चन 29 लिखा हुआ है which of the following Mughal emperor spent a greater part of reign to overthrow a Deccan kingdom. तो बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा मुगल एम्परर था जो अपना जो टाइम पीरियड चल रहा रहता है तो वहाँ पे सबसे ज्यादा जो समय था डेक्कन किंगडम्स को ओवरथ्रो करने में लगा देता है, तो वो पर्सन था औरंगज़ेब। ठीक है, तो औरंगज़ेब था वो साउथ को जीतने की बहुत ज्यादा कोशिश करता है ठीक है? और अपना जो मैक्सिमम जो टाइम पीरियड था वो डेक्कन के जो किंगडम्स थे उनको जीतने में लगा देता है। क्वेश्चन थर्टी लिखा हुआ है between who was the battle of Chausa. तो बोला जा रहा है कि जो बैटल ऑफ़ चौसा था ये किन के बीच में लड़ा गया था, ठीक है? तो ये सभी को पता होगा, हुमायूं और जो शेरशाह रहते हैं इनके बीच में बैटल ऑफ़ चौसा देखने को मिलता है। क्वेश्चन थर्टी वन, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला लिखा है in the reign of Jahangir Kandahar could not be recaptured. तो बोला जा रहा है कि जहांगीर का जो टाइम पीरियड रहता है वहाँ पे जो कंधार था जो कि हाथ से निकल गया था तो उसको रिकैप्चर नहीं करा जा सका था। तो क्यों नहीं करा जा सका था, उसके क्या रीजन थे? पहले लिखा हुआ है in inefficiency to of Mughal army, तो ये गलत दिया हुआ है कि मुगल आर्मी उस समय इनएफिशिएंट थी, तो ये गलत है। सेकंड दिया हुआ है refusal of Khurram to proceed to that place, तो ये सही दिया हुआ है कि जो खुर्रम रहता है उस उस पर्टिकुलर प्लेस को जाने के लिए, प्रोसीड करने के लिए रिफ्यूज कर देता है। थर्ड ऑप्शन दिया है difficulties in organising an expedition, तो सही बात है। और फोर्थ दिया है सिवियर कोल्ड इन अफगान, ठीक है, तो यहाँ पे ये two three four option correct दिए हुए हैं, तो इस तरह से बी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। यहाँ पे क्वेश्चन थर्टी जो टू है, तो यहाँ पे फिर से हमको मैचिंग करना है, एक तरफ़ बुक के नेम दिए गए हैं और एक तरफ़ उनके ऑथर के नेम दिए गए हैं, तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले लिखा है अब्दुल हामिद लाहौरी, तो ये जो अब्दुल हामिद लाहौरी हैं, ये जो बुक लिखते हैं उसका नाम था बादशाह नामा। इसके बाद अबुल फजल, अबुल फजल ने जो लिखा था वो था अकबरनामा। इसके बाद बदायूं, तो ये मैं बता चुका हूं कि मुंतखाब तवारीख लिखा था इन्होंने। और फाइनली निजामुद्दीन अहमद, तो ये जो बुक लिखते हैं उसका नाम था तबकात ए अकबरी। तो इस तरह से यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन देखने को मिलता है, डी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन लिखा हुआ है थर्टी थर्ड, लिखा है Tulsidas composed his Ramcharit Manas in the reign of. तो बोला जा रहा है कि जो तुलसीदास ने रामचरित मानस जो लिखा था तो ये किसके टाइम पीरियड पे कंपोज करा गया था? बाबर, अकबर, औरंगज़ेब एंड बहादुर शाह ज़फ़र। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। अकबर का टाइम पीरियड चलता है जब तुलसीदास रामचरित मानस को कंपोज करते हैं। क्वेश्चन थर्टी फोर लिखा है at the time when Nadir Shah attacked Delhi the Mughal emperor was. तो बोला जा रहा है कि दिल्ली में किसका रूल चल रहा रहता है जब जो मुगल, जब नादिर शाह अटैक करता है, ठीक है। तो मुगल ऐसा कौन सा एम्परर था, कौन सा मुगल एम्परर था जो दिल्ली को रूल कर रहा था जब यहाँ पे नादिर शाह अटैक करता है? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा मोहम्मद शाह। क्वेश्चन थर्टी फिफ्थ लिखा है, यहाँ पे असर्शन और रीजन दिया हुआ है, देख लेते हैं। असर्शन दिया हुआ है Aurangzeb give land grants for the maintenance of temple at Vrindavan. तो बोला जा रहा है वृंदावन में जो मंदिर था तो औरंगज़ेब उसके मेंटेनेंस के लिए लैंड ग्रांट करता है, तो ये बात सही दी हुई है। रीजन दिया हुआ है the trustee of those temple were his favourite courtiers, तो ये बात गलत दी हुई है। बोला जा रहा है कि ये जो मंदिर की जो अथॉरिटीज थी, ट्रस्टीज थे, तो वो उसके फेवरेट दरबारी थे, तो ये यहाँ पे गलत बात दी हुई है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन मतलब जो असर्शन है वो सही दिया हुआ है और रीजन गलत दिया हुआ है।
क्वेश्चन 36 लिखा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. तो यहाँ पे चार स्टेटमेंट दी गई हैं और हमको सही बताना है। लिखा हुआ है the arrival of Babur into the Indian subcontinent led the, तो बोला जा रहा है कि बाबर जब इंडियन सबकॉन्टिनेंट में अराइवल होता है तो क्या बातें होती हैं। पहला दिया हुआ है introduction of gunpowder in the subcontinent, गलत बात दी हुई है ये। सेकंड लिखा है introduction of the arches and domes in the region the architecture. देखिए ये बाबर तो आके जल्दी मर जाता है, तो ये ज्यादा जो आर्किटेक्चर रहता है उस पर ज्यादा काम नहीं कर पाता है, तो ये भी बात भी गलत दी हुई है। लिखा हुआ है establishment of Timurid dynasty in the region, तो ये बात सही है कि ये आने के बाद यहाँ पे तिमुरिड जो डायनेस्टी थी उसका एस्टेब्लिशमेंट हो जाता है, जिसको finally Mughal dynasty Mughal empire बोला जाता है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, डी ऑप्शन करेक्ट दिया हुआ है। क्वेश्चन 37 लिखा हुआ है Mughal dynasty was to Bahadur Shah Zafar as Lodi dynasty was to. बोला जा रहा है कि जिस तरह से जो मोहद-, अ, बहादुर शाह जफर जो एम्परर था ये मुगल डायनेस्टी से बिलोंग करता था, तो बोला जा रहा है एज लोधी डायनेस्टी, तो यहाँ पे जो चार नेम दिए गए हैं तो बोला जा रहा है इन चारों में से लोधी डायनेस्टी से कौन बिलोंग करता है। बहलोल लोधी, दौलत खान लोधी, इब्राहिम लोधी एंड सिकंदर लोधी। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, इब्राहिम लोधी। क्वेश्चन 38 लिखा हुआ है the battle of Khanwa in 1527 was fought between. तो बोला जा रहा है बैटल ऑफ खानवा जो कि 1527 के टाइम पीरियड पे होता है, तो ये किस किस के बीच में देखने को मिलता है। तो सबसे पहले बैटल ऑफ पानीपत होता है, जब बैटल ऑफ पानीपत जीत लेता है जो, अ, बाबर रहता है, तो फिर इसके बाद ये नेक्स्ट ईयर 1526 के बाद 1527 में एक और बैटल करता है जिसे बोला जाता है बैटल ऑफ खानवा 1527 के टाइम पे, और ये लड़ा गया था बाबर और राणा सांगा के बीच में। ए ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। क्वेश्चन 39 लिखा है which one of the following structure was constructed by emperor Akbar in Fatehpur Sikri. तो बोला जा रहा है कि फतेहपुर सीकरी में ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर था जो कि अकबर ने इसको कंस्ट्रक्ट करा था। मोती महल, रंग महल, पंच महल एंड हीरा महल। तो यहाँ पे पंच महल करेक्ट ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके बाद क्वेश्चन 40, यहाँ पे असर्शन और रीजन दिया हुआ है, चलिए देख लेते हैं। पहला असर्शन दिया हुआ है कि Daulatabad fortress was besieged by the Mughal forces in the year 1631 and it had to be surrendered to them. तो बोला जा रहा है कि 1631 के टाइम पे जो मुगल फोर्सेस रहती हैं वो जो दौलाबाद, दौलताबाद जो फोर्ट रहता है तो, तो उसको कैप्चर कर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पर रीजन दिया हुआ है कि मलिक, ये बात सही दी हुई है, और रीजन दिया हुआ है Malik Ambar betrayed his sultan during the siege of Daulatabad fort fortress by Mughal forces. तो बोला जा रहा है कि मलिक अंबर ने धोखा दे दिया था वहां के सुल्तान को दौलताबाद फोर्ट को कैप्चर करने के लिए, तो ये गलत दिया हुआ है।
क्वेश्चन 40 में असर्शन करेक्ट दिया हुआ है और रीजन यहाँ पे गलत दिया हुआ है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, A is true but R is false. Question 41 के बारे में बात करेंगे। लिया हुआ, लिखा हुआ है who among the following Mughal emperor had the longest reign. तो बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो चार एम्परर के नेम दिए गए हैं, चारों मुगल एम्परर हैं, तो बोला जा रहा है कि जो किसका टाइम पीरियड रहता है वो सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, बहादुर शाह, जहांदार शाह, फर्रुखसियर एंड मोहम्मद शाह। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट है, फर्रुखसियर जो रहते हैं इनका सबसे ज्यादा टाइम पीरियड देखने को मिलता है। देखिए जो मुगल एम्परर थे इससे भी ज्यादा टाइम पीरियड देखने को मिलता है, लेकिन जो लास्ट लास्ट में जो मुगल रूलर्स थे तो वो ज्यादा टाइम पे पावर में नहीं रह पाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये चारों ही लास्ट में आते हैं। तो इन चारों में से सबसे जो ज्यादा टाइम पीरियड में मुगल जो डायनेस्टी रहती है, मुगल जो तख्त रहती है, तो उसको रूल करते हैं मोहम्मद शाह। क्वेश्चन 42 की बात करेंगे, लिखा हुआ है the Mughal empire extended up to Tamil territory in the south under the reign of. तो बोला जा रहा है कि जो मुगल एम्पायर था ये तमिल टेरिटरी तक, अ, एक्सटेंड कर दिया जाता है साउथ में, तो ये किसके टाइम पीरियड में देखने को मिलता है? तो जैसा हमने बताया था कि जो औरंगजेब था ये साउथ जो किंगडम थे उनको जीतने में अपना बहुत ज्यादा समय लगा देता है, तो इसके टाइम पीरियड पे ये सब देखने को मिलता है। क्वेश्चन 43 लिखा हुआ है which one of the following statement is correct. यहाँ पे चार स्टेटमेंट दी गई है और यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट हमें बताना है। लिखा हुआ है Kashmir was annexed to Mughal empire by Humayun, तो ये गलत दिया हुआ है, हुमायूं के टाइम पीरियड पे कश्मीर को अनेक्स नहीं करा गया था। बी ऑप्शन दिया हुआ है Gujarat was annex to Mughal empire by Akbar. हाँ ये बात सही है कि अकबर के टाइम पीरियड पे जो गुजरात रहता है तो इसको मुगल एम्पायर में अनेक्स कर लिया जाता है, ठीक है। Malwa was annex to Mughal empire by Jahangir, तो ये गलत दिया, ये अकबर के टाइम पीरियड पे देखने को मिलता है। और लिखा है खानदेश, ठीक है, तो Khandesh was annex to Mughal empire by Shahjahan, तो ये बात भी गलत दी हुई है। ये दोनों भी मालवा और जो खानदेश थे ये भी अकबर के टाइम पीरियड पे ही मुगल एम्पायर में इनको अनेक्स करा गया था। क्वेश्चन 44 की बात करेंगे, लिखा है during Mughal empire which of the provinces was not was lost in 1622, recovered in 1638 and finally lost in 1649। बोला जा रहा है कि मुगल एम्पायर में ऐसी कौन सी प्रोविंस रहती है, ठीक है, जो कि मुगल एम्पायर से हाथ से चली जाती है 1622 में, मुगल एम्पायर उसको फिर से रिकवर कर लेता है 1638 में और फाइनली वो लॉस्ट हो जाती है 1649 में। तो ये वो प्रोविंस थी कंधार, ठीक है। तो कंधार जो थी ये मुगल एम्पायर के हाथ से चली जाती है 1622 में, सोलह सौ सोलह थर्टी एट में ये फिर से इसको जीत लेते हैं, लेकिन फाइनली इनके हाथ से कंधार हाथ से निकल जाता है 1649 के टाइम पे। क्वेश्चन 45 की बात करेंगे, लिखा है who is the author of the book the last Mughal the fall of a dynasty Delhi 1857।
बोला जा रहा है कि ये जो बुक थी ला, the last Mughal, the fall of a dynasty, Delhi 1857, तो इसके ऑथर कौन है? ठीक है, तो ये लास्ट जो मुगल बुक थी इसके ऑथर थे विलियम डेलरिम्पल। ठीक है, तो ध्यान रखें। क्वेश्चन 46 की बात करूँगा, लिखा है who built the Ibadat Khana at Fatehpur Sikri. तो बोला जा रहा है जो इबादत खाना था फतेहपुर सीकरी में इसको कौन ने बिल्ट कराया था, तो ये अकबर थे। क्वेश्चन 47 लिखा हुआ है who were the Ahdis of Akbar time. तो बोला जा रहा है कि ये जो अहदीस थे ये अकबर टाइम पीरियड में किनको बोला जाता था। ए ऑप्शन दिया है विलेज लेवल मनी लेंडर्स, गलत बात है। विलेज गार्ड्स, ये भी गलत है। कैशियर वर्किंग इन दीवानी, ये भी गलत है। And foot soldier in the army, तो जो पैदल सिपाही होते थे उनको अहदीस करके बोला जाता था अकबर के टाइम पीरियड पे। क्वेश्चन 48 लिखा है who among the following has issued the coin rupee for the first time. बोला जा रहा है कि पहली बार कॉइन के जो रुपी थे वो कौन ने इश्यू करे थे? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खलजी, शेरशाह सूरी एंड अकबर। तो जो शेरशाह सूरी थे इन्होंने पहली बार कॉइन रुपी इश्यू करते हैं। क्वेश्चन 49 लिखा है which one of the following rulers at first assumed the title of Hazrat Ala and afterward Sultan. बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा रूलर है जो कि नीचे लिस्ट दी गई है। बोला जा रहा है कि सबसे पहले वो हजरत आला का टाइटल लेते हैं और फिर इसके बाद अपने आप को सुल्तान डिक्लेयर करते हैं। तो यहाँ पे बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, शेरशाह सूरी, तो ये सी ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पे शेरशाह सूरी सबसे पहले अपने आप को हजरत आला का टाइटल देते हैं और फिर सुल्तान का टाइटल देते हैं। क्वेश्चन 50 लिखा हुआ है इन दी मुगल्स एडमिनिस्ट्रेशन मदद माश इंडिकेट। तो जो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में मदद माश, इस ये जो टर्म है इसका मतलब क्या था? टोल टैक्स नहीं। बी ऑप्शन दिया है यहाँ पे revenue free land given to the learn person. ठीक है, तो जो विद्वान व्यक्ति थे, जो पढ़े लिखे व्यक्ति थे, उनको रेवेन्यू फ्री लैंड दी जाती थी, तो जिसको मदद माश बोलते थे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 51 लिखा है who did illustrate Dastan e Amir Hamza. ठीक है, तो यहाँ पे दास्तान ए अमीर हमजा, ठीक है, तो ये किससे बिलोंग करता है? तो अब अब्दुस समद। ठीक है, तो यहाँ पे ये बी ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, दास्तान ए हमीर हमजा, अमीर हमजा सॉरी। क्वेश्चन 52 की बात करूँगा, in the Mughal administration of मुहतसिब बात। तो बोला जा रहा है मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में ये जो टर्म है मुहतसिब, ये किनको बोला जाता था? तो ये ऑफिसर थे in charge of public morals. ठीक है, तो ये पब्लिक मोरल्स जो रहते थे उनको कंट्रोल करते थे। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, मुहतसिब पब्लिक मोरल्स को कंट्रोल करने वाले ऑफिसर्स होते थे। क्वेश्चन 53 लिखा हुआ है when did Humayun first attack Chunar fort. तो बोला जा रहा है कि हुमायूं ने सबसे पहले चुनार फोर्ट पे अटैक करा था 1531, 1532। तो ये 1532 के टाइम पे जो हुमायूं रहता है ये चुनार फोर्ट पे अटैक करता है। क्वेश्चन 54 Akbar merged Bengal and Bihar in his empire in, बोला जा रहा है <clears throat> बोला जा रहा है कि जो अकबर था वो बंगाल और जो बिहार था वो मुगल एम्पायर में उसको अनेक्स कर लेता है, मर्ज कर लेता है। तो ये किस टाइम पीरियड में देखने को मिलता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, 1590, 1575, 1576 एंड 1572। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन 1576 देखने को मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा 1576 करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन 55 लिखा है इतमादुद्दौला टॉम एट आगरा। बोला जा रहा है कि ये जो पर्सन था इतमादुद्दौला, तो इसका जो टॉम्ब था, ठीक है, तो ये आगरा में किसने बनवाया था? अकबर, जहांगीर, नूरजहां, शाहजहां। ठीक है, तो ये नूरजहां के पापा रहते हैं इतामुद्दौला, तो ये उसके द्वारा बिल्ड कराया गया था। फादर रहते हैं, फादर या शायद हस्बैंड थे, आई एम नॉट श्योर। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 56 लिखा है the original name of Mumtaz Mahal. तो बोला जा रहा है जो मुमताज थी, मुमताज महल, तो उसका एक्चुअल नेम क्या था, ओरिजिनल नेम क्या था, ठीक है, जिसकी याद में ताजमहल बनाया गया है। तो यहाँ पे उनका करेक्ट जो ओरिजिनल नेम था वो था अर्जुमंद बानो बेगम, तो ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 57 लिखा है the first English person who visited the court of Akbar. बोला जा रहा है ऐसा कौन सा इंग्लिश पर्सन रहता है, अंग्रेज रहता है जो कि अकबर के दरबार में आता है, तो इसका नाम था Ralph Fitch. A option correct है। क्वेश्चन 58 लिखा है who was called Zinda Pir living saint in Mughal India. बोला जा रहा है किसको जिंदा पीर बोला जाता है मुगल टाइम पीरियड में? अकबर, औरंगजेब, शाहजहां एंड जहांगीर। औरंगजेब की बात चल रही है तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। देखिए आपको पता होगा जो औरंगजेब था वो जो रूल्स के लिए बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट रहता है और वो शरीयत को बहुत ज्यादा फॉलो करता है, तो यहाँ पे इस कारण से जिंदा पीर बोला जाता था। क्वेश्चन 59 की बात करेंगे, लिखा हुआ है which building built by Akbar was designed on the principle of Buddhist Vihar. बोला जा रहा है ऐसी कौन सी बिल्डिंग है जिसको बुद्धिस्ट बिहार के प्रिंसिपल के ऊपर डिजाइन किया गया था, तो यहाँ पे ए ऑप्शन है पंचमहल, ये बात सही है, पंचमहल को ही प्रिंसिपल ऑफ बुद्धिस्ट बिहार के तौर पे डिजाइन करा गया था। क्वेश्चन 60 लिखा है among the following which Mughal emperor introduce the policy of Sulh Kul. बोला जा रहा है कि ये जो सुलह कुल की पॉलिसी थी तो ये किस मुगल एम्परर ने इंट्रोड्यूस करी थी, तो यहाँ पे अकबर करेक्ट ऑप्शन होने वाला है। Question 61, who among the following deserve the credit for construction of Lal Qila. बोला जा रहा है कि लाल किला को किसने बिल्ड कराया था, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका शाहजहां है, शाहजहां ने लाल किले को बनवाया था। क्वेश्चन 62 लिखा Jizya was reimposed during the reign of. ठीक है, तो बोला जा रहा है जजिया जो एक, जो एक टाइप का टैक्स था उसको रीइम्पोज कर दिया था। अकबर जो रहता है वो जजिया जो टैक्स था उसको हटा देता है, लेकिन जजिया को मुगल जो एम्पायर रहता है तो वहाँ पे एक रूलर रहता है जो उसको फिर से रीइम्पोज करता है, वो पर्सन था औरंगज़ेब। क्वेश्चन सिक्सटी थर्ड लिखा है who was the mausoleum of Sher Shah बोला जा रहा है कि जो शेरशाह सूरी था तो इसका जो मकबरा है, ये कहाँ पे है? ये बिहार में सासाराम में देखने को मिलता है। क्वेश्चन सिक्सटी फोर लिखा the first matrimonial alliance with the Rajput was established by Akbar with the house of बोला जा रहा है कि अकबर जो था वो राजपूतों के साथ, ठीक है मैट्रिमोनियल अलायंस बनाता था, शादी वगैरह कर लेता था उनकी गर्ल्स वगैरह से। तो बोला जा रहा है कि ये किस टाइम यहाँ पे जो रूलर्स के नेम दिए गए हैं डायनेस्टी नेम दिए गए हैं तो ये कहाँ का किन के साथ में पहला मैट्रिमोनियल अलायंस करता है राजपूत क्लान के साथ? तो ये कछवा जो रूलर्स रहते हैं, जो कि राजपूत रूलर्स रहते हैं, इनके साथ में अकबर पहला मैट्रिमोनियल अलायंस करता है। क्वेश्चन 65 लिखा हुआ है two of the following state with Aurangzeb had conquered in Deccan बोला जा रहा है कि साउथ के डेक्कन के जो स्टेट रहते हैं, बीजापुर और गोलकुंडा, ठीक है? तो ये, ये औरंगज़ेब ने डेक्कन के कौन से स्टेट रहते हैं जिनको वो जीत लेता है? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका बीजापुर एंड गोलकुंडा रहता है। क्वेश्चन 66 लिखा है the Upanishad was were translated into Persian by Dara Shikoh the title. बोला जा रहा है कि जो दारा शिकोह था ये उपनिषद को पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है और उसका नाम क्या रखा था उसने? उपनिषद के पर्शियन ट्रांसलेशन का। ठीक है तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है डी सिर ए अकबर सिर ए अकबर उपनिषद का पर्शियन ट्रांसलेशन रहता है। क्वेश्चन 67 लिखा है the Mughal emperor who appointed maximum number maximum number of Hindu officers. बोला जा रहा है कौन सा मुगल एम्परर है जो अपने, ठीक है, सबसे ज़्यादा नंबर हिंदू ऑफिसर्स रखता है, सबसे ज़्यादा नंबर्स में। तो ये औरंगज़ेब के टाइम पीरियड की बात है, ठीक है तो ये सबसे ज़्यादा ऑफिसर्स हिंदू रहते हैं मुगल एम्परर औरंगज़ेब के टाइम पीरियड में। क्वेश्चन 68 लिखा है who among the following built the tomb of emperor husband tomb of her emperor husband. तो बोला जा रहा है कि यहाँ पे चार रानियों के नेम दिए गए हैं और बोला जा रहा है कि ऐसी कौन सी रानी थी जिसने अपने हस्बैंड जो कि एक एम्परर था उसके लिए उसने टॉम्ब बनवाया था। तो ये थी आपकी हाजी बेगम, बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 69 लिखा the ruler of Mewar who was defeated in the battle of Khanwa by Babur in 1527 तो वो कौन था? बोला जा रहा है कि जो बैटल ऑफ खानवा होता है बाबर 1527 में इसको करता है, बैटल करता है। ये किसके साथ करता है बैटल ऑफ खानवा, जो कि मेवाड़ के रूलर थे, तो उनका नाम था राणा सांगा। क्वेश्चन 70 यहाँ पे हमको मैचिंग करना है, ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। एक तरफ एम्परर के नेम दिए गए हैं और एक तरफ टॉम के नेम दिए गए हैं, ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बाबर, जो बाबर था तो इसको काबुल में इसका टॉम देखने को मिलता है, इसके बाद अकबर, ये आगरा में जो सिकंदरा जगह है वहाँ पे इसको दफनाया गया था। जहांगीर की बात करें तो इसको लाहौर में दफनाया गया था। और फाइनली जो शाहजहां देखने को मिलते हैं तो ये इनका मकबरा आगरा में है, ताजमहल। क्वेश्चन 71, इस तरह से यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 71 लिखा है who among the following was the daughter of emperor Aurangzeb. बोला जा रहा है औरंगजेब की डॉटर का नाम क्या था? जहां आरा, रोशन आरा, गौहर आरा एंड जैबुनिसा। तो ये जो औरंगजेब की लड़की रहती है इसका नाम था जैबुनिसा। क्वेश्चन 72 लिखा हुआ है the Mughal emperor who prohibited the use of tobacco. तो मैंने बोला था कि जो औरंगजेब रहता है वो बहुत ज्यादा कट्टर था, तो ये यूज ऑफ टोबैको को प्रोहिबिट कर देता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 73 लिखा है who wrote Akbarnama. तो अबुल फजल ने अकबरनामा बुक लिखी थी। क्वेश्चन 74 लिखा है during the Mughal rule copper coin, ठीक है, तो मुगल टाइम पीरियड पे जो कॉपर के सिक्के थे इनको क्या बोला जाता था? रुपी, दाम, टाका एंड शमसी। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका दाम है, ठीक है, ये कॉपर के कॉइन होते थे जिनको दाम बोला जाता था। क्वेश्चन 75 लिखा है what was district known as during the Mughal administration. ठीक है, तो बोला जा रहा है मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पीरियड पे डिस्ट्रिक्ट को क्या बोला जाता था? अहर, विशेष, सूबा एंड सरकार। ठीक है, अहर, विषय, सूबा, सरकार। तो ठीक है, ये जो डिस्ट्रिक्ट रहती थी मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे उनको बोला जाता था सरकार। क्वेश्चन 76 लिखा हुआ था historian Abul Fazl was killed by. बोला जा रहा है जो हिस्टोरियन रहता है अबुल फजल, तो ये कौन इसको किल कर देता है, कौन मार डालता है? अबुल फजल की जान किसने ली थी? तो ये जो पर्सन था बीर सिंह देव बुंदेला, ठीक है, तो ये अबुल फजल को किल कर देता है। क्वेश्चन 77, यहाँ पे कुछ बैटल के नेम दिए गए हैं और हमको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इनको अरेंज करना है। ठीक है, तो सबसे पहले बैटल ऑफ खानवा देखने को मिलता है, फिर बैटल ऑफ घग्गर घाघरा, इसके बाद आपको बैटल ऑफ चौसा देखने को मिलता है और लास्ट में आपका बैटल ऑफ सामूगढ़ देखने को मिलता है औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में। क्वेश्चन 78 में असर्शन और रीजन दिया हुआ है, देख लेते हैं। लिखा हुआ है the mansabdari system was existed during Mughal period. तो बोला जा रहा है मनसबदारी जो सिस्टम था ये मुगल टाइम पीरियड में देखने को मिलता है, सही बात है। लिखा है mansabdar were selected on the basis of qualification. बोला जा रहा है जो मनसबदार रहते थे तो उनको क्वालिफिकेशन के बेस पे सिलेक्ट करते थे, तो ये गलत दिया हुआ है। इस तरह से mansabdar were selected on the basis of qualification, नहीं, ये सही बात दी हुई है, ठीक है, क्वालिफिकेशन के बेस पे ही उनको सिलेक्ट करा जाता था, लेकिन जो मनसबदारी सिस्टम था ये इसका रीजन नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, तो दोनों बातें सही लिखी हुई हैं, ठीक है, लेकिन R is not the correct explanation, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है।
ठीक है, वो एक सिस्टम चलता था जात एंड सवार। क्वेश्चन सेवेंटी की बात करूँगा, यहाँ पे फिर से कुछ मुगल रूलर के नेम दिए हैं और एक तरफ उनके प्लेस ऑफ टॉम का नेम दिया हुआ है। तो मैं बता चुका हूँ जो बाबर था इसको काबुल में दफनाया गया था। इसके बाद जो हुमायूं था, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है। अकबर, अकबर को सिकंदरा में दफनाया गया था और जो जहांगीर था इसको लाहौर में दफनाया गया था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 80 की बात करेंगे, लिखा है which historical monument in Delhi is a synthesis of Persian and Indian style of architecture. बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा मॉन्यूमेंट है दिल्ली में जो कि पर्शियन और इंडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर का मिक्सचर देखने को मिलता है। तो ये बात चल रही है हुमायूं का मकबरा, सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। क्वेश्चन 81 लिखा है Aurangzeb defeated Jaswant Singh the ruler of Jodhpur in the war of Dharmat in 1658 AD, in which state Dharmat is situated. बोला जा रहा है कि 1658 के टाइम पे वॉर ऑफ धर्मत, ठीक है, तो ये धर्मत का जो युद्ध था ये होता है और ये किसके साथ होता है, औरंगजेब और जसवंत सिंह के, जो कि जोधपुर का रूलर था। तो बोला जा रहा है ये जो धर्मत नाम की जो जगह है ये कहाँ पे देखने को मिलती है अभी करेंटली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात एंड यूपी। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे मध्य प्रदेश है। क्वेश्चन 82 लिखा हुआ है who was conferred the title of Gunraj Khan. ठीक है, तो गुणराज खान का टाइटल किसको दिया गया था, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है आपका बी मालाधर बसु। क्वेश्चन 83 लिखा है who was the Sikh guru to be slaughtered by Aurangzeb. बोला जा रहा है कि ऐसे कौन से सिख गुरु रहते हैं औरंगजेब उसको स्लॉटर कर देता है, उसकी गर्दन काट देता है। रामदास, तेग बहादुर, अर्जुन देव एंड गोविंद सिंह। तो जो गुरु तेग बहादुर थे औरंगजेब ने इनको स्लॉटर कर दिया था। क्वेश्चन 84 लिखा है who was the Mughal emperor to have lifted the jizya on Hindus. देखिए ये बात मैंने बताई थी कि जजिया को एक पर्सन ने हटा लिया था और एक ने लगा दिया था। तो जो अकबर था ये जजिया जो टैक्स था ये इसको लिफ्ट कर लेता है, ठीक है, और जो औरंगजेब रहता है वो फिर से जजिया टैक्स लगा देता है। क्वेश्चन 85 लिखा हुआ है कबूलियत एंड पट्टा वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय। बोला जा रहा है कि कबूलियत और जो पट्टा सिस्टम था तो ये कौन इंट्रोड्यूस करता है, यहाँ पे correct option Sher Shah Suri. Question 86 लिखा हुआ है who wrote Humayun नामा। बोला जा रहा है कि हुमायूं नामा जो बुक थी ये किसने लिखी थी, अबुल फजल फैजी बदायूं एंड गुलबदन बेगम। तो ये डी ऑप्शन करेक्ट है, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम जो थी इन्होंने ये बुक लिखी थी हुमायूं नामा। क्वेश्चन 87 लिखा हुआ है who was defeated at Kannauj in the hands of Sher Shah in 1540। ठीक है, तो बोला जा रहा है 1540 के टाइम पे जब कन्नौज रहता है तो यहाँ पे किसको हार देखने को मिलती है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन देखने को मिलता है? हुमायूं। शेरशाह ने किसको हरा दिया था? कन्नौज का जो बैटल रहता है, तो यहाँ पे हुमायूं हार जाते हैं। क्वेश्चन 88 लिखा हुआ है which among the following parts was called Babul Babul Makkah, gate of Makkah during the Mughal period. बोला जा रहा है मुगल टाइम पीरियड पे गेट ऑफ मक्का या बाबुल मक्का किस जगह को बोला जाता था? कालीकट, ब्रोच, कैम्बे एंड सूरत। जो सूरत था इसे गेट ऑफ मक्का बोला जाता था। क्वेश्चन 89, यहाँ पे असर्शन और रीजन दिए हुए हैं। लिखा है battle of Khanwa was certainly more decisive and significant than the first battle of Panipat. बोला जा रहा है कि first battle of Panipat, the battle of Khanwa more decisive and significant. तो बोला जा रहा है ये बैटल ऑफ जो खानवा था ये ज्यादा सिग्निफिकेंट डिसीसिव था than the battle of Panipat. तो सही बात है, बैटल ऑफ खान खानवा मैंने बताया राणा सांगा से देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये बात सही है कि ये ज्यादा सिग्निफिकेंट रहता है। और रीजन दिया हुआ है Rana Sanga the Rajput hero was certainly a more formidable and adversary than Ibrahim Lodi. तो इब्राहिम लोदी के कंपेयर में जो राणा सांगा थे तो ये ज़्यादा, मतलब जो फाइटर थे वो अच्छे थे और इनसे जीतना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, काफ़ी एडवर्सरी फेस करनी पड़ती है आपको जो बाबर रहता है इसके लिए, तो ये रीज़न दिया हुआ है, ठीक है। तो इस कारण से ये बैटल को ज़्यादा सिग्निफिकेंट बोला जा रहा है, तो ये सही बात है, ठीक है। तो दोनों ही बातें सही हैं, A and R is true and R is the correct explanation of A. Question 90 लिखा हुआ है Alam Khan one of those who invited Babur to invade India. बोला जा रहा है आलम खां वो पर्सन था जो कि बाबर को इंडिया में इन्वेड करने के लिए बुलाता था, बुलाता है। तो यहाँ पे उसके बारे में चार स्टेटमेंट दी गई है। पहला स्टेटमेंट देखा लिखा हुआ है an uncle of Ibrahim Lodi, ठीक है, who was ill treated, ठीक है, and expelled from the country. तो ये इब्राहिम लोदी का चाचा रहता है और इसको, इसके साथ बहुत गल, गलत व्यवहार होता है और फाइनली इसको कंट्री से निकाल दिया जाता है। तो ये इब्राहिम लोदी आलम खान के बारे में ये बात सही दी हुई है, ठीक है। इसके बाद बाकी जो स्टेटमेंट है ये गलत दिए हुए हैं, ये ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन 91 लिखा हुआ है the battle of Dharmat fought between. देखिए ये मैंने बताया था कि जो battle of, battle of Dharmat था ये औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में देखने को मिलता है आपका। और इसके बाद क्वेश्चन 92 आज का last question, in Indian history who was Abdul Hamid Lahori. ठीक है, तो इंडियन हिस्ट्री में अब्दुल हामिद जो लाहौरी था तो ये पर्सन कौन था? An important military commander during Akbar reign, तो ये गलत दिया हुआ है, ये मिलिट्री कमांडर था अकबर के टाइम पीरियड में। लिखा हुआ है an official historian of the reign of Shahjahan. जो अब्दुल हामिद लाहौरी रहता है तो ये हिस्टोरियन रहता है शाहजहां के टाइम पीरियड में, ये देखने को मिलता है, तो ये बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो दोस्तों ये था आज का डिस्कशन। आज हमने मुगल जो डायनेस्टी थी इसके बारे में MCQ डिस्कस करे। फिलहाल के लिए बस इतना ही, स्टडी करते रहें। Thank you, thank you very much, thank you.